जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका अपने Study 24 Jharkhand YouTube channel में। दोस्तों, Jharkhand बोर्ड मैट्रिक और इंटरमीडिएट सहित क्लास 8, 9 और 11 के छात्रों के बोर्ड एग्जाम 2022 को लेकर के आज तीन तीन महत्वपूर्ण लेटेस्ट अपडेट आए हैं और उसमें पहला अपडेट है कि ऑनलाइन होंगे मंथली टेस्ट। दोस्तों, Jharkhand बोर्ड के आप सभी छात्रों का जो मंथली असेसमेंट का एग्जाम ऑफलाइन हो रहा था वह अब ऑनलाइन होगा और यह मंथली असेसमेंट का एग्जाम आपके लिए काफी महत्वपूर्ण है, क्योंकि अगर आपका फर्स्ट टर्म और सेकेंड टर्म का एग्जाम नहीं होता है तो आपका रिजल्ट सिर्फ इसी के आधार पर तैयार होगा और आपको अगले क्लास में प्रमोट किया जाएगा। अगर आप इस टेस्ट को नहीं देते हैं तो आपके लिए खतरा उत्पन्न हो सकता है। दोस्तों, अगला जो हम लोग अपडेट देखते हैं कि परीक्षाओं पर संशय, और इसी में दिया गया है कि अगर आपका फर्स्ट टर्म का एग्जाम नहीं होता है तो सिर्फ आपका एक ही टर्म का एग्जाम होगा, फाइनल टर्म का एग्जाम, और उसमें दोनों के सिलेबस से प्रश्न पूछे जाएंगे। यानी कि Jharkhand सरकार ने आपके लिए जो सिलेबस जारी किया था फर्स्ट टर्म और सेकेंड टर्म का, 25% सिलेबस को रिड्यूस करने के बाद तो आपका 75% से पूरे सिलेबस से प्रश्न पूछे जा सकते हैं इस एग्जाम में जो फाइनल एग्जाम होगा। दोस्तों, इसमें क्या कुछ लिखा हुआ है इसे हम लाइन बाय लाइन आपको बताएंगे, लेकिन तीसरा अपडेट का जो हेडलाइन है वो हम लोग देखें तो इसमें दिया गया है कि स्कूल के बच्चों के लिए ऑनलाइन कक्षाएं जल्द, यानी कि आप सभी Jharkhand बोर्ड के क्लास 6 से लेकर के 10 12 तक के छात्रों का जो कक्षा ऑफलाइन बंद है स्कूल बंद होने के कारण, तो आपके लिए Jharkhand सरकार एसओपी जारी करने वाली है और उसके आधार पर आप सभी छात्रों का जो क्लास है अब ऑनलाइन शुरू होगा, जिसमें आपको शामिल होना जरूरी है, अन्यथा आपको ड्रॉप आउट घोषित किया जाएगा और आपका बोर्ड एग्जाम भी नहीं होगा और साथ ही साथ और भी जितने भी सुविधाएं हैं आपको नहीं दी जाएगी। दोस्तों, इन तीनों अपडेट को हम लोग लाइन बाय लाइन देखें तो इसमें पहला जो अपडेट हम लोग देख रहे हैं जिसमें दिया गया है कि ऑनलाइन होंगे मंथली टेस्ट। छठी से 12वीं तक के सितंबर अक्टूबर से ही ऑफलाइन टेस्ट हो रहा था, अब ऑनलाइन मंथली टेस्ट होंगे। आप सभी Jharkhand बोर्ड के जितने भी छात्र हैं तो आपका क्लास 10 और 12 के छात्रों का जो विद्यालय खुला था अगस्त में खुला था और आपका मंथली असेसमेंट का एग्जाम सितंबर से शुरू हुआ और नवंबर तक चला था, दिसंबर में नहीं हुआ। वहीं पर क्लास 6, 7, 8, 9 और 11 के छात्रों का जो स्कूल खुला वह सितंबर में और आपका भी मंथली टेस्ट हो रहा था, लेकिन वह ऑफलाइन हो रहा था, अब वह ऑनलाइन होगा। दोस्तों, इसमें आगे दिया गया है कि छात्र छात्राओं को व्हाट्सएप डीजी ऐप के माध्यम से प्रश्न उपलब्ध कराए जाएंगे और उन प्रश्नों का जवाब देकर उन्हें स्कूलों में जमा करना होगा। यानी कि आप सभी छात्रों को अब मंथली असेसमेंट का जो प्रश्न है वह कैसे मिलेगा, डीजी ऐप के माध्यम से या फिर डीजी साथ का जो व्हाट्सएप ग्रुप है उसके माध्यम से आपको मिलेंगे। और उसको क्या करना है, उसको ये करना है कि आपको अपने घर में आंसर लिख करके और स्कूल में जा करके ड्रॉप बॉक्स बनाया जाएगा जिसमें लिखा रहेगा कि क्लास 6, 7, 8, 9, 10 का बक्सा कौन है और उसी में आपको अपना आंसर का कॉपी को डाल करके अपना घर आ जाना है। दोस्तों इसके बाद जो दूसरा अपडेट हम लोग देखते हैं उसमें दिया गया है कि परीक्षाओं पर संशय, यानी कि Jharkhand बोर्ड के क्लास 8, 9, 10, 11, 12 के छात्रों के बोर्ड एग्जाम 2022 पर संशय कायम है। और इसमें आगे दिया गया है कि मैट्रिक इंटर समेत 8वीं, 9वीं और 11वीं की OMR Sheet पर होने वाली पहले टर्म की परीक्षाओं पर अब संशय है। आप सभी Jharkhand बोर्ड के जितने भी छात्र हैं तो आपका फर्स्ट टर्म का जो एग्जाम होने वाला था 8 से लेकर के 12 तक का, वह OMR Sheet पर होने वाला था, लेकिन उस पर संशय कायम है, क्लियर नहीं हो पा रहा है कि आपका फर्स्ट टर्म का एग्जाम होगा या फिर नहीं होगा, कब होगा। इसके बाद आगे जो इसमें दिया गया है कि कोरोना के जिस प्रकार मामले बढ़ रहे हैं तो फरवरी तक इसके होने की संभावना नजर नहीं आ रही है, यानी कि आपका फरवरी में भी बोर्ड एग्जाम नहीं होगा क्लास 8 से लेकर के 12 तक का, ये पूरी संभावना व्यक्त की जा रही है। दोस्तों इसके बाद आगे जो दिया गया है कि स्थिति सामान्य होने के बाद परीक्षा के पूर्व करीब एक महीने का समय छात्र छात्राओं को देना होगा, यानी कि कोरोना महामारी पर नियंत्रण हो जाने के बाद जब आपका रूटीन जारी किया जाएगा, इसके बाद आपको एक महीने का समय कम से कम दिया जाएगा, ताकि आप सभी छात्र अपने सिलेबस को जो वर्तमान समय में पढ़ने में आप लोग ढिलाई बरत रहे हैं तो उसकी भरपाई किया जा सके। इसके लिए एक समय, एक महीने का समय आपको दिया जाएगा। दोस्तों इसमें आगे दिया गया है कि इसके बाद मई जून के सेकेंड टर्म की परीक्षा का शेड्यूल आ जाएगा, यानी कि आपका जो सेकेंड टर्म का एग्जाम होने वाला है, हम लोग जान रहे हैं कि मैट्रिक और इंटरमीडिएट के छात्रों का सेकेंड टर्म का जो एग्जाम होना था मार्च अप्रैल में, वहीं पर 8, 9 और 11 के छात्रों का सेकेंड टर्म का एग्जाम होना था कब, मई और जून में। तो इसके लिए भी आपका शेड्यूल आ जाएगा कोरोना पर नियंत्रण होने के बाद। इसके बाद आगे दिया है कि ऐसे में छात्र छात्राओं के पहले टर्म की परीक्षा होने की संभावना कम है, यानी कि आपका फर्स्ट टर्म का एग्जाम नहीं हो पाएगा, ऐसी संभावना व्यक्त की जा रही है। और सीधे सेकेंड टर्म की परीक्षा हो सकेगी या फिर कहें तो दोनों टर्म के सिलेबस को मिलाकर के प्रश्न पूछे जा सकेंगे। यानी कि अगर आपका फर्स्ट टर्म का एग्जाम नहीं होता है तो सिर्फ एक ही टर्म का एग्जाम लिया जाएगा और उसमें दोनों टर्म के सिलेबस से प्रश्न पूछे जाएंगे, यानी कि 25% सिलेबस को हटाने के बाद जो 75% सिलेबस आपको जारी किए गए थे, जिसमें कहा गया था कि फर्स्ट टर्म में यहाँ से यहाँ तक प्रश्न पूछा जाएगा, सेकेंड टर्म में यहाँ से यहाँ तक, और अगर आपका ये फर्स्ट टर्म का एग्जाम नहीं होता है तो सिर्फ एक ही टर्म का एग्जाम होगा और उसमें दोनों टर्म के सिलेबस से प्रश्न पूछे जाएंगे और उसमें आपके हर तरह के प्रश्न होंगे, यानी कि ऑब्जेक्टिव भी होगा, सब्जेक्टिव भी होगा, लघु उत्तरीय भी होगा, दीर्घ उत्तरीय भी होगा। दोस्तों इसके बाद अगला जो अपडेट हम लोग देख रहे हैं, जो हम लोग देख रहे हैं यहाँ पर तीसरा अपडेट कि स्कूल के बच्चों के लिए ऑनलाइन कक्षाएं जल्द। आप सभी Jharkhand बोर्ड के जितने भी छात्र हैं या फिर सीबीएसई या फिर आईसीएसई बोर्ड के छात्र हैं, तो कोरोना महामारी के कारण आपका स्कूल और कॉलेज बंद है, जिसके कारण ऑफलाइन पढ़ाई नहीं हो रही है और आपका जो सिलेबस है वो कंप्लीट नहीं हो पा रहा है। तो ऐसे स्थिति में Jharkhand सरकार इसी महीने एसओपी जारी करेगी और उसके आधार पर आप सभी छात्रों का क्लास ऑनलाइन शुरू होगा और आपके लिए आपके स्कूल के जो सब्जेक्ट बाय टीचर हैं वो रूटीन आपको प्रोवाइड करेंगे और उसी के आधार पर वो ऑनलाइन आकर के आपकी कक्षाएं लेंगे और आपके सिलेबस को कंप्लीट करेंगे। और दोस्तों इसमें क्लास 10 और 12 के छात्रों के सिलेबस को कंप्लीट करने पर विशेष करके जोर दिया जाएगा ताकि उनके बोर्ड परीक्षा का जो सिलेबस है उसे कंप्लीट किया जा सके। तो दोस्तों इस तरह से आज आप सभी Jharkhand बोर्ड के क्लास 10, 12 सहित क्लास 8, 9 और 11 के छात्रों के लिए ये महत्वपूर्ण अपडेट थे। और ठीक इसी तरह से आपके लिए जो भी छोटे बड़े अपडेट होते हैं मैं इस यूट्यूब चैनल में आपको प्रोवाइड करता रहता हूं। इसीलिए आप सभी छात्र इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके इसके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके रख लीजिए। और दोस्तों यह वीडियो आपके लिए थोड़ा सा भी हेल्पफुल या फिर इंफॉर्मेटिव रहा हो तो लाइक कीजिए और अपने दोस्तों को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो दोस्तों मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, थैंक यू।